हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Tapish Jain और आज हम बात करेंगे अपनी trading को कैसे इंप्रूव करें, कई ऐसी चीज़ें जो हम मिस कर रहे हैं अपनी trading में। आज कोई मेरा टॉपिक कोई पर्टिकुलर शेयर के बारे में नहीं है, क्योंकि हम जो मतलब बिगिनर्स वगैरह होते हैं, जब स्टार्टिंग हम करते हैं यहाँ पे तो कई तरह की प्रॉब्लम आती है और हमें उस चीज़ को लेकर गाइड करने वाला कोई नहीं होता। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो हैं, पर कितने ऑथेंटिक है क्या है, सबका अलग अलग अपना पॉइंट है। और आप कभी रियल लाइफ में अपने आसपास देखेंगे तो आपको कोई मिलता नहीं है उस चीज़ को बताने के लिए। तो हो सके अगर मेरी आपकी इन्फॉर्मेशन मेरी इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पूरा वीडियो सुनिए ताकि आपको हेल्प मिल सके। तो सबसे पहले हमारा क्या होता है, intraday अगर हम करते हैं या फिर शॉर्ट टर्म trading करते हैं तो हमारा टारगेट क्या होना चाहिए, वो चीज़ हमें डिसाइड होनी चाहिए। intraday में अगर आपको एक परसेंट से सवा परसेंट मिल रहा है, एक परसेंट पे अगर मिल रहा है तो बहुत अच्छा मानते हैं उसको intraday trading के लिए। तो सबसे पहले वो चीज़ हमें देखनी है और उसके अलावा हमें देखना है कि लिक्विडिटी कितनी है उस स्टॉक में। अगर आप देखेंगे शेयर में लिक्विडिटी नहीं है, कोई बायर सेलर नहीं है, तो आप उसमें मोमेंटम को कैसे करेंगे। वहाँ पे आप बाय करके बैठ गए, उसमें कोई सेलर वहाँ पे सेल करने के लिए, लिए नहीं है या कोई ऑप्शन नहीं है वहाँ पे ज़्यादा, तो फिर दिक्कत आती है ऐसे में। तो हमें वैसे शेयर्स देखने हैं जिसमें लिक्विडिटी हो, जहाँ पे कंटिन्यू आपको मूवमेंट दिख रहा हो वहाँ पे। तो इस तरह के शेयर्स इजीली मिल जाते हैं आराम से। आप ये देखिए, अब जैसे एमआरएफ का शेयर है, पिचासी हज़ार का शेयर है ये वाला, तो अब इसको कौन ज़्यादा intraday में मूवमेंट के लिए बाय सेल करने जाएगा? कोई लिमिटेड होते हैं जो लोग खरीदते हैं इसको, जो होल्ड करते हैं या फिर उस तरीके से। तो हमें शेयर्स ऐसे देखने हैं, शेयर्स सौ रुपये का भी हो सकता है जो लिक्विडिटी हो, दस हज़ार का भी हो सकता है, पाँच हज़ार का भी हो सकता है, उसके हिसाब से नहीं है, रेंज के हिसाब से, पर लिक्विडिटी के हिसाब से आपको उसमें सेलेक्ट करना है। उसमें सबसे एक चीज़ है मोमेंटम देखना है आपको, उसका ट्रेंड कैसा है, उस सेक्टर का पूरा मोमेंटम कैसा है। आपने सोचो, सपोज करो टाटा मोटर्स का शेयर देखना है आपको, और पूरा सेक्टर तो उसमें आपको अप ट्रेंड में जा रहा है, आप टाटा मोटर्स को डाउन ट्रेंड में ले जा रहे हो, मतलब शॉर्ट सेल कर रहे हो या उसको नेगेटिव पुट ले रहे हो उसकी, या फिर पूरा सेक्टर तो उसमें शॉर्ट हो रहा है, नेगेटिव चल रहा है, आप उसमें बाय करके सोच रहे हो कि ऊपर जाके मेरा पैसा बनेगा। तो जब पूरा मार्केट एक तरफ सेक्टर पूरा चल रहा है तो आप कैसे सोच सकते हो कि पूरा एक इंडिविजुअल शेयर्स अगर अलग से कुछ बहुत बड़ा काम कर देगा। जब तक उसमें टेक्निकल कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं हो या फिर न्यूज़ उसमें कोई अच्छी नहीं हो, वो नहीं करेगा। आप देख लेना, थोड़ा सा मूवमेंट दे देगा बाई चांस न्यूज़ की वजह से, पर कहीं ना कहीं पूरे सेक्टर को ही सपोर्ट करेगा उस चीज़ में। तो अपने को ये चीज़ें ध्यान रखनी है। सबसे पहले सेक्टर पकड़ो, सेक्टर में क्या मोमेंटम है, ट्रेंड कैसा उसका, उसको समझो, उसके बाद उसमें जाओ, उसके इंडिविजुअल शेयर्स देखो। वहाँ पे इंडिविजुअल शेयर्स में भी क्वालिटी शेयर्स पकड़ो, उसमें भी पचास, सौ, दस, पंद्रह कितनी भी कंपनी हो सकती है। तो हमें लीडर्स को देखना है, क्योंकि लीडर्स ही आगे पूरे सबको लीड करते हैं सब चीज़ों में। अब उसके बाद हमें करना है, फोकस करना है अपनी accuracy पे। हम क्या प्लान करते हैं, सबसे पहले आएंगे कि हमें स्टार्टिंग में ही बहुत सारा पैसा कमाना है, हमें किसी को बीट करना है, हमारा किसी का कॉम्पिटिशन है, हमें उन सब चीज़ों से निकल के अपनी accuracy पे फोकस करना है। accuracy में हम क्या प्लान करें, आप चाहे से एक शेयर लें, पर उसमें ये देखें कि आपने परसेंटेज कितना अच्छा प्रॉफिट निकाला, आपने उसमें परसेंटेज अच्छा निकाला, ये मत देखो कि अमाउंट कितना हुआ था। जब आपकी accuracy डेवलप हो जाएगी, आपको पैसा मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा, सब चीज़ें आपकी अच्छी हो जाएगी, आपका कॉन्फिडेंस डेवलप होएगा। अगर आपने accuracy, accuracy पे ध्यान नहीं दिया तो कहीं ना कहीं अपना कॉन्फिडेंस खो देंगे, उस चीज़ की वजह से आप आगे उसमें trading नहीं कर पाएंगे, और वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। जब उस चीज़ को निकलना बार बार बहुत दिक्कत आती है इस चीज़ों से। तो आप सबसे पहले स्टार्टिंग से ही अपनी accuracy पे फोकस करें, वो चीज़ें हो जाएगी तो काफ़ी कुछ सही हो जाएगा मैक्सिमम चीज़ों में। उसके बाद है price Action. शेयर का प्राइस क्या मूवमेंट कर रहा है, किस अकॉर्डिंग मूवमेंट करता है, कितना दिन भर में बढ़ता है, उस चीज़ को कुछ दिन वॉच करिए, उसकी प्राइस के किस अकॉर्डिंग एक्शन ले रही है उसमें वहाँ पे वो चीज़ देखिए। एक शेयर है उसका तीस रुपये का मूवमेंट होता है दिन भर में, तीस रुपये ऊपर नीचे करता है, आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो पचास रुपये बढ़ेगा तब मैं उसको बेचूंगा, तो ये लॉजिक गलत है। किसी शेयर का मूवमेंट ही चार पाँच रुपये का है, अब कोई शेयर होगा सौ डेढ़ सौ रुपये का, अब वो तीन चार रुपये पाँच रुपये नॉर्मली मूवमेंट करता है। कभी कभी होता है कि ठीक है अपर सर्किट लग जाते हैं, कुछ ज़्यादा मूवमेंट कर देते हैं, वो अलग कंडीशन से वो सिचुएशन वाइज होता है। बाकी रेगुलर बेसिस पर कितना मूवमेंट करता है हमें वो फोकस करना चाहिए। उसके अलावा है शेयर्स का मूवमेंट देखना है हमें, वही सेम कंडीशन हो गई, आप मूवमेंट पकड़िए, उसके कुछ दिन तक वॉच करिए, उसका मूवमेंट आपने देख लिया वहाँ पे, उसके बाद आप उसमें एंट्री करिए। एकदम से रैंडम कोई रफ मतलब ऐसे शेयर ही नहीं कि आज आपने रैंडम उस शेयर में चले गए उसमें चले गए, तो ऐसे तो वाली बात है कि तुक्का फ्लूक वाली बात हो गई, वो आप लर्निंग पर्पज से नहीं कर रहे, वो सिर्फ आप तुक्का लगा रहे हैं मार्केट में, वो चीज़ हो रही है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट आएगा, वो है रिस्क रिवॉर्ड रेशो। आपको ये देखना है कि आपका रिस्क कितना जा रहा है, आपको रिवॉर्ड कितना मिल रहा है उसके अगेंस्ट में। नॉर्मली intraday में, स्विंग ट्रेड में वन बाई टू का रेशो अच्छा मानते हैं, वन बाई थ्री भी कोई फॉलो करते हैं। तो ये आपको अपना रिस्क के हिसाब से देखना है कि आपको कितना रिस्क लेना है। कोई पाँच सौ रुपये का शेयर है, आपको लगता है कि मैं तीस रुपये का रिस्क रख लूँगा, उसके ऊपर साठ रुपये का प्रॉफिट रखूँगा या फिर नब्बे रुपये का रख लूँगा, तो वन बाई टू हो गया, वन बाई थ्री हो गया। तो इस अकॉर्डिंग आपको प्लान करना है, ताकि जब भी आप रख के लेके जाए, अपनी कैपिटल लेके जाए, तो उसमें से सिर्फ अगर लॉस भी होता है इनकेस तो कुछ पार्ट हुए, वरना इस तरीके से तो आप पूरी कैपिटल खत्म कर देंगे। अगर आप सोचेंगे नहीं मेरा तो शेयर चलेगा, मैं तो होल्ड करके बैठूंगा उसको, मैं स्टॉप लॉस नहीं लगाऊंगा, मैं रिस्क उसकी मेंटेन नहीं करूँगा, तो इस तरीके से trading में कभी काम हो नहीं पाएगा। आप कैपिटल पे कैपिटल ख़त्म करते जाएंगे और कहीं ना कहीं आप वापस इस मार्केट से निकल लेंगे। तो मेरे ये कुछ पॉइंट्स है, trading पे फोकस करें, इंप्रूवमेंट पे ध्यान दें, साइकोलॉजी पे ध्यान दें। जिस दिन आपने ये चीज़ें कर ली, आपकी accuracy आ जाएगी, सब चीज़ें हो जाएगी, आपको पैसा अपने आप मिलेगा मार्केट से। और पैसा मार्केट में बहुत है, उसकी कोई कमी नहीं है। अपने आप पे फोकस करिए, अपने माइंड पे करिए। आपको इंडिविजुअल ऐसा लगता है कि शेयर्स इस किसी टॉपिक में मैं इंडिविजुअल वीडियो बनाऊँ, तो आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा, कमेंट करिएगा इसमें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you friends.